तो फाइनली मेरी Black sponge की रेसिपी रेडी है और आपका इंतज़ार हुआ ख़त्म। तो ये रहा सारा सामान और मैं बनाने वाली हूँ आज chocolate sponge. इस chocolate sponge से आप कैसी भी chocolate cake बना सकते हैं। अब इसके लिए लिया है मैंने Maida और चीनी। अब सारे मेज़रमेंट मैं अच्छे से डाल दूँगी। और ये मैंने डाला है cocopowder, जैसा कि इसमें मैंने डाला है फोर टीस्पून। आप इसमें कम बेसी भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी कहा था। ये मैं डाल रही हूँ Baking powder. अब मैं डालूँगी Baking soda. और जब भी आप Baking soda डालें तो उसको हाथ से इस तरह से प्रेशर दे दें, जो भी उसमें लम्स होते हैं वो ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है। और हमेशा अच्छे से उसको स्पून से, मेज़रिंग स्पून से इस तरह से नाप के डालें। इस तरह से मैंने डाला। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। ये नमक है और नमक स्वीट में अगर हम ऐड करते हैं तो काफ़ी टेस्टी बनता है। मैंने इसे स्टेन कर लिया अच्छे से, आप अच्छे से इसे छान लें और इसमें कोई भी ये लम्स नहीं रहे। अब ये बन गया हमारा ड्राई मिक्सचर, जिसे मैं साइड रख दूँगी। अब हम इस पर वेट पे काम करेंगे और ये बहुत इजी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। अब मैं यहाँ पे Milkmaid यूज़ करूँगी। जैसा कि मैंने बोला है हमेशा से कि मैं प्रीमिक्स का इस्तेमाल नहीं करती और हमेशा अपने cakes बनाने के लिए homemade चीज़ें यूज़ करती हूँ। तो ये मैंने बटर लिया है, ये हंड्रेड ग्राम्स है। अब इन दोनों को मैं यहाँ पे बीट करूँगी, पर हमें ओनली वन पे इसे बीट करना है because खाली मिलाना है। अगर आप हैंड विस्कर यूज़ करना चाहते हो तो आप हैंड विस्कर से भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये आप बहुत लाइट एंड फ्लफ़ी हो जाना चाहिए। देखिए जिस तरह से ये दिखा रहा है कि ये कलर चेंज हो गया बटर और Milkmaid का, इस तरह से ये लाइट हो जाना चाहिए, क्योंकि जब लाइट नहीं होगा और बहुत स्पीड में आप इसमें सामान ऐड कर दोगे तो वो एक जो जाली बनती है cakes में या फिर आप नेट बनता है वो नहीं बनेगा। अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके बैचेज़ में अपने ड्राई मिक्सचर को। जो भी ड्राई सामान है और वेट सामान है हमेशा सेपरेट यूज़ होते हैं। तो इसमें मैंने एक बैच अभी डाला। आप जैसे ये 200 ग्राम्स Maida है तो मैं टू बैच या थ्री बैच में यूज़ करूँगी। इस हिसाब से आप टू या थ्री बैच यूज़ करें। अब इसमें मैं बीच बीच में दूध डालती जाऊँगी और हम Milk आप जब भी, भी यूज़ करें तो थोड़े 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 करके आप मिक्स करें। एक साथ आप बहुत मिक्स डाल दोगे तो आपको आइडिया नहीं होगा कि किस तरह से, जैसे दे आप देख रहे होगे मैं थोड़े थोड़े डाल रही हूँ और मिक्स कर रही हूँ। एक साथ ना डालें, मेज़रमेंट Milk का ऐसा कुछ होता नहीं है। एक आपका जो रिक्वायरमेंट होगा, पोरिंग कंसिस्टेंसी आनी चाहिए जो बहुत इम्पॉर्टेंट है।
और अगर आपका केक का बैटर कभी-कभी कर्ली हो जाता है ठंड की वजह से, तो इसमें डरने की बात नहीं है। अब मैं ऐड करूँगी यहाँ पे essence. मैंने इसमें तीन तरह के essence ऐड किए हैं और बहुत वेरियस टाइप के आप ऐड कर सकते हो, बहुत फ्लेवर्स आते हैं। तो मैंने ossoro का पहले तो Belgium dark chocolate डाला है और अब मैं उसमें थोड़ा सा coffee essence ऐड कर रही हूँ, ये भी ossoro का है। और आप coffee powder भी डाल सकते हो, ये सब अप टू you है कि आप उसमें, और ये मैं vanilla ऐड करूँगी, vanilla आप स्किप करके रम essence भी डाल सकते हो, ये सब चीज़ें आप पे है। और essence और कोई भी चीज़ में कलर हम ऐड करते हैं तो वो आपको खुद ध्यान रख के ऐड करना होता है। एक मेज़रमेंट हम लोग ज़रूर हमारे पास होता है सामान का, पर अल्टीमेट लास्ट में आपको खुद समझना होता है कि अगर आपको कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जा देते हैं और कोई स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का essence हमारे पास आ गया तो वन टीस्पून है तो हो सकता है वो बहुत ज़्यादा कड़वा लगने लग जाए, तो हमें वैसा नहीं करना है। एक मेज़रमेंट है, पर आप बनाते बनाते आपको हैबिट हो जाएगी कि आपको कितना डालना है। तो मैंने वन टीस्पून आपका डाला है Belgium dark chocolate. अब देखिए ये पोरिंग हो रहा है ना, एकदम पतला पोरिंग ये इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें कर्लीनेस हल्का आ गया है, ठंड थी यहाँ पे उस दिन बहुत, तो ये बहुत ये एकदम परफेक्ट है। और मैं इसे अब ट्रांसफ़र करूँगी केक टिन में। केक टिन मैंने पहले से रेडी करके रखा है, इसमें मैंने खाली oil लगाया, मैदे से डस्ट किया है। तो ये हमारा रेडी है। अब मैं इसे टैप करूँगी। टैप बहुत इंपॉर्टेंट है केक में, पर बहुत धीरे धीरे हाथों से करना है, दस पाँच बार आप कर लें तो इसमें एयर बबल निकल जाते हैं। तो ये हमारा रेडी, आप देख रहे हैं इसमें हल्का कर्लीनेस है। तो ये चला गया था ओवन में, और ओवन का मैंने टोटल जितनी भी उसकी एक अलग सी वीडियो बना के सारी उसमें बता चुकी हूँ। तो ये मैंने प्री हीट किया ten minutes and one eighty degree में इसे डाल के ये ओवन से रेडी होके निकल गया है। अब मैं वायर रैक में डाल के ठंडा कर रही हूँ। अब ये फाइनल मैंने इसको डीमोल्ड कर लिया है और ये इस तरह का टेक्सचर है। आप देख सकते हैं इसमें कितना नेट है और कितने अच्छे से ये बना है। और डीमोल्ड जब करें तो आप चारों तरफ से इसे क्लीन कर लें। आप जब इसे क्लीन करें चारों तरफ इक्वल बहुत अच्छे से क्लीन करके इसे पलट दें। पलट के जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे थोड़े हल्के वार्मथ में क्लिंग रैप में आप इसे अच्छे से रैप करके आप फ्रिज में इसे आराम से रख सकते हो। दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये रेडी है। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।